यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। दोस्तों सबसे पहली खबर की और खबर सबसे पहली दोस्तों जो आ रही है मिनिस्ट्री ऑफ म्यूनसिपैलिटी की तरफ से आ रही है। तो मिनिस्ट्री ऑफ म्यूनसिपैलिटी की तरफ से लगभग वहाँ पे 18 इलीगल बेसमेंट को लगभग एक हफ्ते के अंदर दोस्तों वहाँ पे बंद किया गया है। तो मिनिस्ट्री की तरफ से ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट की गई। अब दोस्तों बहुत सारे आपने बिल्डिंग्स वगैरह में आपने देखा होगा कि बेसमेंट बना हुआ होता है, तो बहुत उस बेसमेंट बनाने के लिए बहुत तरह का दोस्तों मिनिस्ट्री की तरफ से ऑर्डर लिया जाता है या फिर कोई रीज़न बताना पड़ता है तभी वो बेसमेंट बना सकते हैं। पर उसके बावजूद भी बहुत सारे ऐसे कुवैत में आपको बिल्डिंग्स वगैरह देखने को मिल जाएगी वहाँ पे जो इलीगल तरीके से बेसमेंट बनाए गए हैं, तो उसी इलीगल बेसमेंट को वहाँ पे बंद किया गया है मिनिस्ट्री के ऑर्डर पर। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर आ रही है साथियों। वीडियो की स्क्रीन पे फोटो आप जो देख सक रहे हैं वहां पे बहुत ही भयंकर आग लगी है। खबर दोस्तों ये है कि कुवैत में रगाई एरिया में बहुत ही भीषण आग लग गई, जैसा कि आप बिल्डिंग्स में देख सकते हैं। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, जिसकी वजह से वहां पे बहुत सारे दमकल गाड़ी यानी फायर ब्रिगेड वाली गाड़ियां पहुंची। लगभग इतना बताया जा रहा है कि छः सात वहां पे फायर ब्रिगेड वाली इमरजेंसी तौर पे गाड़ियों को बुलाया गया। उसके बाद वहां पे आग पे काबू पाया गया। फिलहाल दोस्तों ये आग कैसे लगी है इसके बारे में कोई अभी जानकारी मिनिस्ट्री की तरफ से नहीं दी गई है, पर इतनी खबर आ रही है कि आग पे काबू पा लिया गया है। किसी की जान जाने की अभी तक कोई अपडेट नहीं है। जैसी कोई इसमें और कोई खबरें आती है तो मैं आप तक शेयर जरूर करूंगा। अगली खबर को साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो साथियों वो यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर और सभी अरब देशों के लिए नया नियम लागू हुआ है अब ई वीज़ा में लेकर। सऊदी अरेबिया के टूरिज्म मंत्रालय ने वीज़ा को लेकर एक नई घोषणा करी है जिसमें लोगों को अब अधिक सुविधा मिलने की चांस है। एक सितंबर से लागू करते हुए कहा गया कि जीसीसी देशों में नागरिक आसानी से टूरिस्ट वीज़ा के लिए ऑनलाइन आवेदन दे सकेंगे। वहीं यूके, यूएस और यूरोप के नागरिकों को इसे अराइवल पे ले सकते हैं, यानी वीज़ा ऑन अराइवल इन्हें मिल जाएगा। तो ये सऊदी हुकूमत के तरफ से और जितनी भी गल्फ कंट्रियां हैं सभी के तरफ से दो ये अनाउंसमेंट दोस्तों किया गया। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो भी साथियों आ रही है एयर अरेबिया की तरफ से। तो साथियों एयर अरेबिया अबू धाबी ने अबू धाबी से कुवैत शहर के लिए अपना नया हवाई मार्ग शुरू करने की घोषणा की है। न्यू डायरेक्ट फ्लाइट 31 अक्टूबर 2022 से शुरू होने वाली है। अबू धाबी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से कुवैत के लिए डायरेक्ट फ्लाइटों दोस्तों चलाई जाएंगी प्रतिदिन। एयर अरेबिया के समूह मुख्य कार्रवाई अधिकतर अदेल अल अली ने कहा है, हमें अबू धाबी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से हमारे बढ़ते नेटवर्क से कुवैत का स्वागत करते हैं और खुशी हो रही है। कुवैत की सिटी एयर अरेबिया में जोड़ना अबू धाबी नेटवर्क यात्रा के समर्थन की हमारे प्रतिभा है। तो दोस्तों जो लोग भी अबू धाबी और कुवैत से यदि डायरेक्ट आप लोग आना जाना करना चाहते थे तो पहले फ्लाइटें दुबई से मिलती थी, पर अब आपको अब दुबई से नहीं, आपको अबू धाबी से भी कुवैत और एयर कुवैत में कुवैत और अबू धाबी की फ्लाइट मिल जाएगी और अबू धाबी से कुवैत की फ्लाइट मिल जाएगी।
अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है कुवैत एयरवेज की तरफ से आ रही है। तो साथियों कुवैत एयरवेज की तरफ से बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट की गई है। कुवैत एयरवेज ने टिकटों पर भारी छूट देते हुए यात्रियों को राहत दी है। एयरवेज ने कहा कि कीमतों की शुरुआत अब 200 केडी से होगी। जो यात्री यात्रा करना चाहते हैं टिकट बुक कर आसानी से वो छूट का लाभ उठा सकते हैं। 2022 फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत होने वाली है और ऐसे में सभी मैच देखने के उत्साहुक हो गए, इसलिए एयरलाइंस ने ये ऑफर निकाला है। कुवैत नागरिकों भी फीफा देखने के लिए कतर यात्रा की प्लानिंग पूरे जोश में कर रहे हैं। कुवैत एयरलाइंस ने कहा कि कतर राजधानी दोहा के लिए तेरह साप्ताहिक उड़ान को चालू किया जाएगा। यानी दोस्तों कुवैत की तरफ से हफ्ते में तेरह फ्लाइटें उड़ान स्टार्ट किया जाएगा दोहा कतर के लिए। ये भी बताया गया एयरलाइंस के अनुसार टिकट बुक करने के बाद यात्री को अपना सारा डिटेल कतरी हैया एप्लीकेशन पे शेयर करना होगा। तो दोस्तों हैया कार्ड के बारे में यदि आप नहीं जानते तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं। एक तरह ये वर्क परमिट है, यानी ये वीज़ा के तौर पे हैया कार्ड काम करेगा यदि आप कतर फीफा वर्ल्ड कप देखने जाते हैं तो। तो ये कोई भी कंट्री के लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने का दोस्तों तरीका मैं आप कॉमेंट करोगे तो मैं आपको बता दूंगा। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कतर से आ रही, सॉरी कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।